हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं साम बहादुर मूवी की दो दिनों की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं और साथ ही बात करेंगे एनिमल मूवी के दो दिनों की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं और बात करेंगे इन दोनों मूवी में से कौन सी मूवी ने बाजी मार ली है और बॉक्स ऑफिस पर कौन सी मूवी ने रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर ली है, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। और आप लोगों ने इन दोनों मूवी में से कौन सी मूवी को सबसे पहले देखने गए थे सिनेमाघरों में, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप लोग भी daily box office collection video देखना पसंद करते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो चलिए अब सबसे पहले बात कर लेते हैं साम बहादुर मूवी के बारे में। तो साम बहादुर मूवी को आज रिलीज हुए दो दिन हो चुकी है और इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर एक ठीक ठाक ओपनिंग ले चुकी है। अब अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल कर पाती है। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। जहां इस मूवी ने जिस तरह की ओपनिंग ली है उसे एक ठीक ठाक ओपनिंग कहा जा सकता है, लेकिन कुछ खास ओपनिंग नहीं ले पाई है। लेकिन अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ की कमाई कर पाती है। जहां जिस तरह की इस मूवी की बजट है उस हिसाब से इस मूवी ने ठीक ठाक एक ओपनिंग ली है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई कर पाती है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी के स्टार कास्ट की। तो इस मूवी के स्टार कास्ट में देखने को मिलने वाले हैं विकी कौशल। बात करें इस मूवी की बजट की तो इस मूवी का बजट है लगभग साठ से पैंसठ करोड़ के आसपास और इस मूवी को लगभग 2000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है सिनेमाघर में वर्ल्ड वाइड। आज इस मूवी को रिलीज हुए दो दिन हो चुकी है और इस मूवी ने ठीक ठाक ओपनिंग ले चुकी है बॉक्स ऑफिस पर पहले दिन पर। अब देखते हैं ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर क्या नया रिकॉर्ड बना पाती है। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए आप बात कर लेते हैं इस मूवी की पहले दिन की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। इस मूवी ने पहले दिन पर इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है पाँच करोड़ पचास लाख। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी के पहले दिन के इंडिया ग्रोस कलेक्शन की, तो इस मूवी ने पहले दिन पर इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर लिया था लगभग छः करोड़ पचास लाख के आसपास और इस मूवी ने ओवरसीज से लगभग दो करोड़ का कलेक्शन कर चुकी है और इस मूवी ने पहले दिन पर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है लगभग आठ करोड़ पचास लाख के आसपास। अब बात कर लेते हैं इस मूवी के दूसरे दिन की कलेक्शन की, आज की कलेक्शन की। तो आज के दिन पर जिस तरह की ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही है और जिस तरह से एडवांस बुकिंग हुई है उस हिसाब से देखा जाए तो आज के दिन पर ये मूवी लगभग सात करोड़ का इंडिया नेट कलेक्शन कर सकती है। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी के इंडिया ग्रोस कलेक्शन की, तो ये मूवी दूसरे दिन पर इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर सकती है लगभग सात करोड़ पचास लाख के आसपास और ये मूवी ओवरसीज से लगभग तीन करोड़ का कलेक्शन कर सकती है और ये मूवी दूसरे दिन पर लगभग नौ करोड़ पचास लाख के आसपास वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर सकती है। ये कलेक्शन अभी अर्ली एस्टिमेट कलेक्शन है, ऑफिशियल कलेक्शन अभी आना बाकी है। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई कर सकती है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं।
और Sam बहादुर मूवी आप लोगों को कैसे लगी ये भी कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए आप बात कर लेते हैं एनिमल मूवी की। तो एनिमल मूवी को भी आज रिलीज हुए दो दिन हो चुकी है और इस मूवी ने पहले दिन पर ओपनिंग लेते ही रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर चुकी है बॉक्स ऑफिस पर। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी 2023 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाती है या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में 500 करोड़ या फिर 600 करोड़ या फिर 700 करोड़ या फिर 1000 करोड़ की कमाई करने वाली है? आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। और आप लोगों ने एनिमल मूवी को सिनेमाघरों में जाके देख लिया हो तो आप लोगों को ये मूवी कैसे लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। जहां इस मूवी ने पहले दिन पर ही एक रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग लेने के बाद अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और क्या कमाल कर पाती है और ये मूवी 2023 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाती है या फिर नहीं। देखा जाए तो इस मूवी ने एडवांस बुकिंग लेवल पर ही रिकॉर्ड तोड़ एडवांस बुकिंग कर चुकी थी, लेकिन इस मूवी ने पहले दिन पर रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग भी बॉक्स ऑफिस पर ले चुकी है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में क्या कमाल कर पाती है और 2023 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाती है या फिर नहीं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी की स्टार कास्ट की। तो इस मूवी के स्टार कास्ट में देखने को मिलने वाले हैं रणबीर कपूर, रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और देखने को मिलने वाले हैं बॉबी देओल। बात करें इस मूवी की बजट की तो इस मूवी का बजट है लगभग 130 से 135 करोड़ के आसपास। जहां जिस तरह की इस मूवी की बजट है उस हिसाब से इस मूवी ने बड़ी ओपनिंग ले चुकी है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी और आगे आने वाले दिनों में क्या कमाल कर पाती है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी के बारे में। तो इस मूवी को हिंदी के अलावा तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ा लैंग्वेज में रिलीज किया गया है। इस मूवी को टोटल पांच लैंग्वेज में रिलीज किया गया है पैन इंडिया लेवल पर और इस मूवी ने पांचों लैंग्वेज में पहले दिन पर एक रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग ले चुकी है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी क्या कमाल कर पाती है और ये मूवी फर्स्ट वीकेंड में आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी 200 करोड़ या फिर 300 करोड़ या फिर 400 करोड़ की कमाई कर लेगी, आप लोग कमेंट करके बता सकते। इस मूवी ने जिस तरह की ओपनिंग ली है एक रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग कहा जा सकता है, क्योंकि जिस तरह की इस मूवी के बजट है और इस मूवी ने जिस तरह से ओपनिंग ली है जो कि एक रिकॉर्ड तोड़ कमाई है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ की कमाई कर पाती है। देखा जाए तो ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर आसानी से 500 से 600 करोड़ की कमाई कर लेगी। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी 1000 करोड़ की कमाई कर पाती है या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में 1000 करोड़ की कमाई कर पाएगी या फिर नहीं, आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी के पहले दिन के कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। इससे पहले बात कर लेते हैं इस मूवी की लैंग्वेज वाइज कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। इस मूवी ने हिंदी लैंग्वेज से 50 करोड़ 50 लाख का नेट कलेक्शन कर लिया है। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी के तेलुगु वर्जन की, तो इस मूवी ने तेलुगु वर्जन से इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है 10 करोड़। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी के तमिल वर्जन की, तो इस मूवी ने तमिल वर्जन से 4 लाख का नेट कलेक्शन कर लिया और इस मूवी ने कन्नड़ा वर्जन से 9 लाख का कलेक्शन कर लिया और इस मूवी ने मलयालम वर्जन से एक लाख का कलेक्शन कर लिया। जहां आप बात कर लेते इस मूवी के पहले दिन के टोटल इंडिया नेट कलेक्शन की, तो इस मूवी ने पहले दिन पर टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है इकसठ करोड़। जहां आप बात कर लेते इस मूवी की पहले दिन की इंडिया ग्रोस कलेक्शन की, तो इस मूवी ने पहले दिन पर इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर लिया है लगभग चौहत्तर करोड़ के आसपास। और इस मूवी ने ओवरसीज से लगभग पैंतीस करोड़ का कलेक्शन कर चुकी है और ये मूवी पहले दिन पर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर चुकी है लगभग एक सौ दो करोड़ के आसपास। अब बात कर लेते हैं एनिमल मूवी के दूसरे दिन की कलेक्शन की, आज के कलेक्शन की। तो आज के दिन पर जिस तरह की ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही है और जिस तरह से एडवांस बुकिंग हुई है उस हिसाब से देखा जाए तो आज के दिन पर यह मूवी लगभग पैंसठ करोड़ का इंडिया नेट कलेक्शन कर सकती है। जहां आप बात करें इस मूवी की दूसरे दिन की इंडिया ग्रोस कलेक्शन की, तो ये मूवी दूसरे दिन पर इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर सकती है लगभग सतहत्तर करोड़ के आसपास। और ये मूवी दूसरे दिन पर ओवरसीज से कलेक्शन कर सकती है लगभग पच्चीस करोड़ के आसपास। और ये मूवी दूसरे दिन पर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर सकती है लगभग पंचानबे करोड़ के आसपास। अब बात कर लेते हैं इस मूवी के दो दिनों की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो इस मूवी ने दो दिनों में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है लगभग दो सौ पाँच करोड़ के आसपास। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ की कमाई कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर क्या नया रिकॉर्ड बना पाती है। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और आप लोगों ने एनिमल मूवी को देख लिया है तो एनिमल मूवी आप लोगों को कैसे लगी ये भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और एनिमल मूवी को आप लोग देखने के लिए कितने एक्साइटेड थे ये भी कमेंट करके बता सकते हैं। और साथ ही साम बहादुर मूवी के बारे में भी बता सकते हैं, आप लोगों को साम बहादुर मूवी कैसे लगी, इन दोनों में से कौन सी मूवी ज़्यादा अच्छी लगी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। जहां देखा जाए तो एनिमल मूवी का बजट लगभग एक सौ तीस से पैंतीस करोड़ के आसपास है और इस मूवी ने पहले दिन पर सौ करोड़ से भी ज़्यादा की ओपनिंग ले चुकी है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ की कमाई कर पाती है। लोगों को क्या लगता है एनिमल मूवी फर्स्ट वीकेंड में ही ब्लॉकबस्टर हो जाएगी या फिर नहीं, आप लोगों को क्या लगता है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। जिस तरह से इस मूवी ने पहले दिन पर और दूसरे दिन पर रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग ले चुकी है, ऐसे में लग रहा है कि ये मूवी फर्स्ट वीकेंड में ही ब्लॉकबस्टर हो जाएगी एनिमल मूवी। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी फर्स्ट वीकेंड में ब्लॉकबस्टर हो पाती है या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई कर सकती है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप लोग भी daily box office collection video देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन कॉल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि हमारे सब वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों से बहुत जल्द मिलते हैं और एक नए वीडियो में।